आज की ये वीडियो सबसे हटके है। अब तक ऐसी वीडियो आपको कभी मिली नहीं थी और ना ही ये वीडियो ऐसी अब शायद कभी मिलेगी, क्योंकि ये वीडियो में मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है और मैं आशा करूंगा कि आप भी अपना हंड्रेड परसेंट दोगे। इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करोगे और जो बताऊंगा उसको टोटली फॉलो करोगे। ये है सिक्सटी डेज का प्लान और सबसे हटके वीडियो है। एक एक दिन का पूरा टाइम टेबल दिया है, किस दिन को क्या करना है सारी चीजें मैंने बताई है। पूरी मेहनत के साथ मैंने इतना किया है। आपको ऐसा सॉलिड प्लानिंग बताने वाला हूं जिससे कि आप लोग ना डेफिनेटली बेस्ट मार्क्स अचीव कर पाओगे। चाहे आप टेंथ में रहो चाहे ट्वेल्थ में रहो, दोनों के लिए ये वीडियो है। टेंथ वाले भी देखोगे, ट्वेल्थ वाले भी देखोगे, दोनों के लिए मैंने पूरी प्लानिंग बताई है, पूरा का पूरा कंप्लीट। अपने पास में एक पेन ले लेना है और एक नोटबुक लेनी है और आपके पास जितने भी सब्जेक्ट हैं सारे सब्जेक्ट का जो इंडेक्स पेज है जहां पे चैप्टर का नाम लिखा होता है उसे ओपन कर लेना है सबसे पहले, ठीक है। फटाफट सारे चैप्टर लाइन से अपने आजू बाजू में ओपन करके बैठ जाओ, ठीक है। और उसके बाद ये वीडियो आप लोग देखना शुरू करो। इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपका बोर्ड का टाइम टेबल डिस्कस करूंगा, उसके बाद आपको प्लानिंग बताऊंगा कैसे आप 80 डेज 60 दिन में ला सकते हो। ये मजाक नहीं चल रहा है। अगर आप अपना हंड्रेड परसेंट देने रेडी हो ना तो मैं कसम से कहता हूं कि आप ला पाओगे। ये बात ध्यान रखना, मेहनत करनी पड़ेगी, ऐसी प्लानिंग बताने वाला हूं। अगर आप कसम से कहता हूं फॉलो करोगे ना, आप गारंटीड एट्टी प्लस ला पाओगे। आप सोचते हो कि मैं तो कभी सत्तर लाया ही नहीं, मैं तो कभी साठ लाया ही नहीं, तो मेरे तो अस्सी कैसे आ सकते हैं। कसम से कहता हूं यार, एक बार तो बदलो, ला सकते हो तुम लोग। क्या हमेशा साठ सत्तर वाले बन के रहोगे? क्या हमेशा पचास चालीस वाले बन के रहोगे? आज अस्सी वाले बन सकते हो तुम, एट्टी वाले बंदे तुम बन सकते हो। बस एक बार इस वीडियो को शिद्दत से फॉलो करना देखने के बाद। सिर्फ देखने से काम नहीं चलेगा कि तुमने देख लिया और चले गए, खत्म कहानी। नहीं, इसे फॉलो भी करना पड़ेगा देखने के बाद। मैं कसम से कहता हूं फॉलो भी करना पड़ेगा तो आपका फायदा होगा। ओके, आपको क्या करना है, टाइम टेबल का पूरा एनालिसिस और strategy for class tenth class twelfth. कोई यहाँ पे बड़ी बड़ी बातें, कोई मोटिवेशनल कोट, कोई दुनियादारी नहीं बताने वाला हूं। सीधे काम की बात करूंगा जो आपको फॉलो करना है एंड नथिंग। तो गाइस अगर आप चाहो तो मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हो instagram में, आपकी मर्जी। लेट्स बिगिन, शुरू करते हैं। सबसे पहले class 12th का टाइम टेबल देख लो, बोर्ड एग्जाम का क्या है। भाई दुनिया में कोई भी प्लानिंग करने से पहले वो चीज कब होने वाली है, जंग के मैदान में कब जाना है, वो हमें सबसे पहले देखा जाता है और उसके बाद उस जंग के मैदान की एनालिसिस की जाती है और उसके बाद उसमें कूदा जाता है। तो आज मैं आपको यहाँ पे सबसे पहले बता दूं पूरा टाइम टेबल अच्छे से। जिन बच्चों का सोशियोलॉजी, एग्रीकल्चर वो सब होगा, वो सब अपने कॉलेज के टीचर से उनका टाइम टेबल मांग लेना। यहाँ पे जनरल वालों के लिए मैंने टाइम टेबल बताया है class 12th Science के लिए। अभी टेंथ के लिए भी बताऊंगा, डोंट वरी, थोड़ा रुको। टेंथ वाले भी पूरा वीडियो देखो, ट्वेल्थ वाले तो पूरा देखोगे ही, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री आपका यहाँ पे पहला डेट है, ट्वेंटी थ्री अप्रैल, चौथा महीना अप्रैल होता है, फ्राइडे पहला दिन है। इस दिन आपको जंग लड़ने जाना है, साढ़े दस बजे आपको वहां पे पहुंचना है। पहला पेपर इंग्लिश का होगा जो कि एक लैंग्वेज है, जो कि पेपर सबसे आसान जाता है क्योंकि तुम कभी पढ़े नहीं होते हो फिर भी तुम पास हो जाते हो, इसलिए सबसे पेपर आसान होता ही है। <laughs> ओके, उसके बाद 24 सैटरडे 10:30 हिंदी का पेपर होगा, और जिसका मराठी होगा वो 26 को पेपर देने जाएगा, जिसका मराठी नहीं होगा उसको इस दिन गैप रहेगा, जिसको हिंदी नहीं होगा उसको इस दिन गैप रहेगा, जिसका संस्कृत होगा वो अपना टाइम टेबल देख लेना, ठीक है, मैंने संस्कृत के लिए नहीं बताया है। फिर शुरू होती है मेन कहानी यहां से, 3 तारीख पांचवा महीना 2021, याद रखना 26 के बाद 3 को पेपर है, मतलब physics के लिए अच्छा खासा एक हफ्ते मिल रहे हैं तुमको। मंडे के दिन 10:30 1:30 पीएम तक पेपर होगा, 3 घंटे का, और physics का पेपर रहेगा, ये बात आपको ध्यान देनी है। उसके बाद आपका एक दिन गैप है, physics को अच्छा खासा गैप मिल चुका है, chemistry को सिर्फ ओनली 1 डे का गैप है, 4 तारीख का गैप है, वेडनेसडे को पेपर रहेगा chemistry का। देन 7 तारीख को सिर्फ एक दिन का गैप के साथ मैथमेटिक्स, मैथ्स 1, मैथ्स 2 दोनों का पेपर होगा। एंड देन आपका 11 तारीख को, जो कि इसमें 2 से 3 दिन का गैप है, और biology का पेपर होगा, मतलब biology और physics के बंदों के लिए बहुत फायदा है। बाकी chemistry और मैथ्स के लिए सिर्फ एक एक दिन का गैप है, और बाकी इंग्लिश, हिंदी, मराठी जो भी आपका लैंग्वेज होगा, इनमें से कोई दो ही हो सकते हैं, ठीक है, तीनों नहीं हो सकते किसी को भी, ठीक है। तो जो भी आपका लैंग्वेज होगी, या तो इंग्लिश होगी, या तो हिंदी होगी, या तो फिर इंग्लिश होगी, या तो फिर मराठी होगी, जो भी लैंग्वेज होगी उस लैंग्वेज के दिन आपको अच्छे से पढ़ के जाना है। अब मैं ये टाइम टेबल है, स्क्रीनशॉट ले लो, शेयर कर लो हर जगह, जिधर जिधर भेजना है कर लो, फॉलो करो, अपने कॉलेज के टीचर से डिस्कस कर लो, सब कुछ फॉलो कर लो, जो करना है करो। Time table this is for you 12th बच्चे, जो भी 12th के क्लास के बच्चे। अब 10th के लिए थोड़ा देख लो, अब 12th वाले जब थे तो 10th वाले वेट कर रहे थे, अब तुम थोड़ा वेट कर लो। तो 10th के लिए SSC board टाइम टेबल देखो भाई, यहाँ पे लैंग्वेजेस का बहुत लफड़ा है। तुम अगर English medium के बच्चे हो, तुम उर्दू मीडियम के बच्चे हो, तुम हिंदी मीडियम के बच्चे हो, तुम मराठी मीडियम के बच्चे हो, तुम सेमी इंग्लिश के बच्चे हो सकते हो, सबके अलग अलग टाइम के हिसाब से सबका अलग अलग लैंग्वेज का अलग अलग डेट को पेपर है। इसलिए ये डेट फिक्स मत समझना जो मेरा यहाँ लिख रहा है, क्योंकि अगर तुम English medium के बच्चे हो तुम्हारे लिए डिफरेंट होगा, तुम हिंदी मीडियम के बच्चे हो तुम्हारा अलग होगा, तुम मराठी मीडियम के रहोगे अलग होगा। अपने स्कूल में जाना और स्कूल में ये टाइम डिस्कस करना। तुम्हारा टाइम टेबल यहां से मैं बताना शुरू कर रहा हूं, <clears throat> ओके। तो 10th वाले यहां पे थोड़ा तुम लोग फोकस करना है, ये अपने स्कूल से ही पूछोगे, अपने स्कूल के प्रिंसिपल टीचर जिससे भी पूछना, क्लास टीचर उससे पूछोगे, ये मेरे ऊपर डिपेंड, इसमें ऊपर मत रहना, पहले ही कह देता हूं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आठवां जो 8 तारीख आपका सैटरडे है, 10:30 से 12:30 तक मैथ्स 1 का पेपर है। 10 तारीख से मंडे और यहाँ पे मैथ्स 2 का ज्योमेट्री पेपर है। 12 तारीख को बीच में गैप है 1-2 दिन का, और उसके बाद आपको Science 1, 12 तारीख को Science है, फिर 15 को Science 2 है, यानी 10 चैप्टर इधर 10 चैप्टर इधर, और Science 2 को 2 दिन का गैप भी है, Science 1 को आपका इधर भी 2 दिन का गैप है, 1 दिन का गैप है। उसके बाद यहाँ पे 17 तारीख को आपका हिस्ट्री एंड पॉलिटिकल है, और 19 तारीख को आपका ज्योग्राफी का पेपर है। ये बात आपको समझनी है। ऐसा मत कहो कि टेंटेटिव डेट्स है, इससे कुछ नहीं फर्क नहीं पड़ता है, हर साल टेंटेटिव ही बन की डेट्स आती हैं और बाद में वो परमानेंट ही रहता है।
परमानेंट ही रहता है। इस बात को आपको समझ के रखना है। तो ये था पूरा आपका बोर्ड का टाइम टेबल। इसी टाइम टेबल को मद्देनजर रखते हुए मैंने सारी चीजें आज का जो पूरा प्लानिंग बनाई है और आपको 60 दिन का प्लान बताया है। अगर मैं सच्चे में बात करूं, सच्चाई में, सीरियसली में बात करूं, तो आपको सच कहता हूं मैं कि आपको फरवरी के अब सिर्फ 10 दिन बचे हैं और आपके पास मार्च महीने के 31 डेज और आपके अप्रैल मंथ में आपके भाई प्रैक्टिकल नहीं होंगे क्या? प्रैक्टिकल भी होंगे आपका, बुक जो है बुक का सबमिशन भी होगी आपकी, तो आपको टाइम नहीं मिलेगा। तो अगर किसी का पेपर 23 से हो रहा है, किसी का पेपर 29 से हो रहा है, 10th वालों का और 12th वालों का 23 से, तो ये मत समझो कि 23 तक का टाइम इधर और 29 तक का टाइम इधर, ऐसा नहीं है। यहां से सिर्फ 10 दिन ही काउंट करो, समझा, अप्रैल मंथ से। तो जब यहाँ पे काउंट करते हो तो कितना दिन बचता है तुम्हारे पास ओनली एंड ओनली, तब तुम्हारे पास सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे 41 और यहाँ पे 51। अगर मैं रफली मानूं तो चलो 60 दिन बच गए, अगर तुम इधर कभी एक्स्ट्रा कुछ डेज निकाल लेते हो तो, तो रफली मानूं तो सिर्फ अगर सीरियसली तो 51 डेज ही है, अगर आपका प्रैक्टिकल का टाइम छोड़ दिया जाए तो, वरना आपके पास 60 दिन सिर्फ बचे हैं। तो कब देखो, आज से एक महीने पहले बनाया था ना, तो देखो मैंने बोला था जब टाइम टेबल डिसाइड हुआ था कि अभी 100 दिन बचे हैं, 100 डेज, और डेज जाने को टाइम नहीं लगा, आज 60 दिन पे आ गए हो तुम लोग। डरा नहीं रहा हूं, डरो मत, आज ऐसी प्लानिंग बता के जाऊंगा ना कि पूरा डर गायब हो जाएगा तुम्हारा। बस तुमको शिद्दत से फॉलो करना है, तुम्हारा 100% देना है। अगर मैंने तुम्हारे लिए दिया है तो, तो तुम अपना 100% दोगे तो गारंटेड तुम टॉप करोगे, वरना तो फिर यार भगवान भी तुमको कुछ नहीं करवाएगा। ये बात मैं तुम्हें अभी से कह देता हूं। तो अब देखो यहाँ पे यार टेंशन मत लो, तुम्हारा भाई, मुझे भाई मानो या फिर अपना फ्रेंड मानो, बिंदास तुम वो सारी चीजें मेरे से शेयर कर सकते हो जो तुम सभी से शेयर करने में हिचकिचाते हो, हेसिटेशन फील करते हो। मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा भाई, कोई तो होना चाहिए जिससे कि तुम सारी चीजें शेयर कर सको, बिकॉज तुम जानते हो सोसाइटी में मॉम डैड सबसे भी तुम इस बहुत कुछ चीजें शेयर नहीं कर पाते हो। मैं तुम्हें हेल्प करूंगा आगे चीजों में बढ़ने से। तुम मेरे से टेलीग्राम में कांटेक्ट करो, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, instagram में कांटेक्ट करो, कहीं पर भी कांटेक्ट करो। आजकल मैं तुम्हारे लिए ज्यादा से ज्यादा ऑनलाइन रह रहा हूं और तुम्हारे लिए सिर्फ हेल्प कर रहा हूं मैं सभी की, ठीक है। तो तुम्हारा भाई या फ्रेंड जिंदा है। अब तुम्हें करना क्या है, व्हाट टू डू, सिर्फ चुपचाप अभी मुझे फॉलो करना है जो मैं अभी बताने जाऊंगा, बस, और कुछ नहीं सोचना है। तुम्हारा पढ़ के हुआ है नहीं हुआ है, तुम्हारा क्या होगा, वी डोंट नो. तुम्हें सिर्फ मुझे फॉलो करना है जो अभी मैं बताऊंगा। सब कुछ छोड़ के सब कुछ भूल जाना है। टेंशन आ रहा है तो सब कुछ भूल जाना है और ready to give your hundred percent and nothing, okay now. और अगर पेट में तुम्हारे गुड़बुड़ हो रही है टाइम टेबल सुनने के बाद, तो ये डर है और ये जरूरी है, होना ही चाहिए। अगर ये हो रहा है ना, ये गुड़बुड़ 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 ऐसे जो भी हो रहा है, तो सोच के रखो कि तुम अच्छे रास्ते में जा रहे हो, क्योंकि तुम्हें डर है और ये डर ही तुम्हें पढ़ने के लिए ये बनाएगा एबल, और तुम पढ़ना शुरू करोगे। बिकॉज अगर डर नहीं होगा ना तो तुम खत्म हो जाओगे, क्योंकि अगर तुम लोग कुछ नहीं करोगे ना और अगर तुम फेल हो गए तो तुम्हारी इज्जत भी जाएगी और सोसाइटी में नाम भी बर्बाद होगा और पेरेंट्स के नीचे नजरों से तुम गिर भी जाओगे।
ये बात कहता हूं। तो यार सोचो, कोई साथ नहीं देगा, सिर्फ एजुकेशन ही तुम्हारा साथ देगा, ना तुम्हारा कोई फ्रेंड, ना तुम्हारा और कोई भी जो भी होंगे, और कोई भी नहीं। एट the end parents भी इस दुनिया से एक दिन, एक ना एक दिन चले जाएंगे, फिर क्या करोगे? तब तो तुम्हारा नॉलेज ही तुम्हारा साथ देगा। अब शुरू करने से पहले एडवाइस देता हूं। एडवाइस ये है कि यार परचेस कर लो पहले 21 को, चाहे ट्वेल्थ क्लास में रहो चाहे टेंथ क्लास में रहो। कुछ बच्चे कहेंगे 21 क्या होता है, तुम्हारे एरिया में नवनीत का 21 नाम की एक बुक आती है physics chemistry मैथ्स biology के लिए। थोड़ा पैसे खर्च करो और खरीदो, क्योंकि ये ऑनलाइन मिलेगी, बट खरीद लो, हार्ड हार्ड कॉपी अच्छी है। देन प्रैक्टिस पेपर भी चाहे तो उत्तम का खरीद लो, चाहे तो टारगेट का खरीद लो, चाहे नवनीत का खरीद लो, तुम्हारे ऊपर है। मॉडल पेपर और प्रैक्टिस पेपर एक ही बात है, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होते हैं और प्रैक्टिस पेपर मॉडल पेपर होते हैं रिड्यूस सिलेबस के हिसाब से। तो चाहे उत्तम पब्लिकेशन, चाहे नवनीत का, चाहे टारगेट का, किसी का भी एक खरीद लो। और टेक्स्ट बुक तो आपके पास होगी ही। बस इतना अगर है तो लेट्स गो। सबसे पहले ट्वेल्थ के लिए बताऊंगा, देन टेंथ के लिए बताऊंगा, ठीक है। सभी को पूरा का पूरा वीडियो देखना है। लेट्स बिगिन, शुरू करते हैं। देखो यार, सबसे पहले आपके सामने यहाँ पे है ट्वेल्थ क्लास का टाइम टेबल। मैंने कंप्लीटली यहाँ पे एट्थ फरवरी से शुरू किया, यानी कल से। अगर तुम आज वीडियो देख रहे हो तो आज है आपका सेवनटीन फेब और एटीन फेब से आपका चीजें शुरू हो जाएंगी। पूरा का पूरा मैंने यहाँ पे सारा का सारा आपको बना के दिया। देखो मैं आपको सारा आइडिया देने वाला हूँ, एक्चुअली मैं इसमें आइडियाज आपको देने वाला हूँ। देखो मैं आपको दिखाता हूँ कंप्लीटली, कंप्लीटली आपको यहाँ पे टेन फरवरी तक सारी चीजें मिलेंगी। टेन अप्रैल, दस अप्रैल तक आप पढ़ोगे, देन उसके बाद टेंथ का मैं बताऊंगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पे जरा तुम्हें ध्यान देना सबसे पहले, please listen carefully. Twelfth class time table. अब देखो, चाहे जो भी हो जाए, तुम मुझे अगर फॉलो करोगे, मेरी बताई चीजों को मानोगे, तो कुछ भी पढ़ के नहीं हुआ रहेगा ना, अभी से पढ़ना शुरू करोगे तो भी एटी प्लस ला लोगे। वरना अगर अपने कॉलेज वालों की बात मानते हो, अपने ट्यूशन वालों की बात मानते हो, तो मानते रहो भाई, क्योंकि वो तो पैसा कमाते हैं तो वो अपने ट्यूशन में तुम्हें बुलाएंगे ही, क्योंकि उनको क्लास भरी भरी चाहिए। दूसरी बात, उनको तो कुछ भी हो जाए कॉलेज में वो ये तो डराएंगे ही, क्योंकि अगर मान लो अगर एक टीचर कॉलेज गया और कोई बच्चा ही नहीं आया तो टीचर की कितनी रिस्पेक्ट जाती है। तो अपने रिस्पेक्ट के लिए तुमको बुलाएंगे कि आओ कॉलेज, आओ कॉलेज, आओ कॉलेज, तुम्हारा टाइम वेस्ट होगा और उनको अपने रिस्पेक्ट की पड़ी है। इसीलिए कहता हूं कि सिर्फ और सिर्फ जिस दिन शिद्दत से लगे कि यार तुमको आज कॉलेज जाना चाहिए, प्रैक्टिकल है, उस दिन ही जाना, बाकी दिन कॉलेज नहीं जाओगे और ना ही स्कूल जाओगे, क्योंकि इतने दिन नहीं गए तो कुछ तुम्हारा हो नहीं जाएगा। और they will give the internal marks, don't worry. वो तीस में से चाहे कुछ भी हो जाए, पच्चीस प्लस मार्क्स ट्वेल्थ वालों को और टेंथ वालों को चाहे जो भी हो जाए, तुम्हें बीस में से अठारह प्लस तो मिलेगा ही मिलेगा, चाहे जो भी हो जाए, कोई भी टीचर देगा ही देगा, चाहे कुछ भी हो जाए, ये रूल है। वो तुम्हें सिर्फ डराने के लिए कहते हैं। मैं भी था बोर्ड एग्जाम में, मुझे भी पता था कि ये सब डराते हैं, वो सब मैं समझ चुका था। तुम्हें कसम से कहता हूं मत डरो, तुम्हें इंटरनल मिलेगा। टीचर के नजर में मत आना, जाना ही मत कॉलेज, तो टीचर के नजर में आओगे ही नहीं।
बस दोस्तों से पता करते रहना कि क्या चल रहा है कॉलेज में, कब इंपॉर्टेंट दिन है, उस दिन पहुंच जाना एक दो घंटे के लिए, फट से काम निपटा के घर पे आ जाने का। समझा अच्छे से क्या बोल रहा हूं मैं? तो कॉलेज से जाने से बचो, because time बर्बाद होता है, और बर्बादी का टाइम मत नहीं है, ये टाइम चला गया यार, बर्बादी का टाइम बिल्कुल भी नहीं है, समझ रहा है? तो कल से 18 फेब से शुरू करोगे। आज जैसा मैंने ये शीट बनाया है, सुन रहे हो ध्यान से, एक ब्लैंक पेपर उठाओ और ऐसा शीट जो मैंने बनाया है ऐसी डेट साइड में लिख लो, यहाँ पे ऐसी डेट साइड में लिख लो, ये पूरी डेट कहाँ तक लिखोगे? 10 अप्रैल तक। उसके बाद आपका प्रैक्टिकल में भी शुरू हो जाएगा, शायद प्रैक्टिकल एग्जाम शुरू हो, कॉलेज वाले बताएंगे प्रैक्टिकल का टाइम टेबल, बट 10 अप्रैल तक का मैंने आपको ट्वेल्थ वालों को टाइम टेबल दिया है। तो ऐसा पेपर बना लेना है। अब आइडियाज देना शुरू करने जा रहा हूं, जैसा कहूंगा वैसा करोगे, 80 प्लस निकाल लोगे। तो ट्वेल्थ क्लास टाइम टेबल, सबसे पहले आपको 6 बजे उठना है। 6 बजे उठ नहीं सकते हो, यहां से अभी इस वीडियो से निकल जाओ, ठीक है? पहले ही कह देता हूं, टाइम वेस्ट मैं आपका नहीं करूंगा, क्योंकि इस वक्त आपका बहुत प्रीसियस टाइम है, आप अपने हिसाब से पढ़ना शुरू करो। तो 6 बजे से उठना है और 6 से 10 बजे तक आपको पढ़ाई करनी है। अब अगर आपको नहाना है, धोना है, सुबह मुंह मंजन मिंजन जो भी करना है, सीधे ओपनली कह रहा हूं, जो भी करना है यार, 6 के पहले उठ के कर लो। 6 बजे पढ़ना शुरू कर देना है, चाहे जो भी हो जाए। 5:30 को उठो, जो करना है करो। पहले ही कह देता हूं कि 6 बजे से पढ़ना शुरू कर देना है, उसके पहले जो करना है कर लो, ठीक है? समझ गया? अपने हाथ में क्या क्या लेना है? एक नोटबुक लेनी है, मोबाइल लेना है, उसमें इंटरनेट होना चाहिए। दूसरी बात, व्हाट्सएप व्हाट्सएप सब क्लोज कर देना है प्लीज। सोशल मीडिया पे थोड़ा दूर हो जाना है, एक्सेप्ट यूट्यूब और Google, इन दोनों को छोड़ के बाकी सबसे दूर हो जाना है, ठीक है? इतना करके पेन पेंसिल हाथ में लेनी है, टेक्स्ट बुक सारी ओपन कर लेनी है पढ़ने के टाइम पे। चलो अब देखो, आपको जब ये टाइम टेबल आप मेरे जैसा बनाओगे तो आपको सारे सब्जेक्ट आपके अगल बगल खुले होने चाहिए इंडेक्स पेज के साथ, और उसमें से आप लोग को अब यहाँ पे टाइम टेबल बनाना शुरू करना है। तो पहले ऐसे ही कॉलम आप लोग भी बना लो जल्दी जल्दी फटाफट, आज का 1 घंटे का टाइम तो जल्दी फटाफट काम करना है आपको। तो 6 बजे से 10 बजे तक, दिन 1 बजे से 4 बजे तक, दिन 7 बजे से 11 बजे तक। मुझे कोई एक्सक्यूज नहीं चाहिए, क्योंकि अगर तुम्हें 80 प्लस लाना है तो मुझे फॉलो करना पड़ेगा, आपका 100% मुझे देना पड़ेगा। अगर आप लोग 80 प्लस के बदले कॉलेज को सेक्रीफाइस नहीं कर सकते हो, फ्रेंड से बात करना सेक्रीफाइस नहीं कर सकते हो, मेरी बात मान नहीं सकते हो, तो तुम किसी के कहने लायक नहीं हो कि तुमको ना पढ़ने नहीं मिला, ये है, दुनियादारी नहीं सिखा सकते हो। आज प्लीज फॉलो करना पड़ेगा, दुनिया को छोड़ो, उल्टा इसे फॉलो करो। बस कॉलेज से उतना ही मतलब रखना कि आपको प्रैक्टिकल में जाना है, नथिंग, ठीक है? समझा अच्छे से? वो कितना भी डराएंगे डरो मत, पेपर आपका अच्छा जाएगा, इंटरनल वो पूरा देंगे, क्योंकि वो थोड़ी आपका नाम जानते हैं।
120 बच्चे में से पूरे टीचर को सबका नाम क्या याद रहता है, समझा? वो आपको फुल मार्क्स मिलेगा। थोड़ा साइकोलॉजी लगाया करो अपना दिमाग, समझा अच्छे से मैं क्या कह रहा हूँ? यस my dear, ठीक है। तो आपको यहाँ पे जरा ध्यान देना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको सबसे पहले 18 फेब को physics चैप्टर नंबर 1 थियरी जो है, मैंने यहाँ टाइम टेबल आपको दे रहा हूं, आपके हिसाब से यहाँ चैप्टर आप फिल कर सकते हो, ठीक है। तो आपको सबसे पहले आपके पास बाजू में physics की बुक खुली होगी, उसके इंडेक्स को उठाना है और उसमें से इसमें चैप्टर नंबर इस जगह में आपको उसका नाम डाल देना है। मैंने यहाँ पे physics चैप्टर 1 डाला है, जो भी चैप्टर आपको करना है वो आपको डाल देना है। और 6 बजे से 10 बजे तक इसको पूरा अच्छे से उसकी पूरी थियरी को पढ़ना है। थियरी मतलब पूरे चैप्टर में जितनी भी थियरी है, जितनी भी थियरी है, पूरी थियरी आपको पढ़ डालनी है, पूरी रीड करनी है, लर्न करनी है, याद करनी है। समझा क्या कह रहा हूं मैं? समझ में आया? मैं मगज में आएगा थोड़ा सा क्या बोल रहा हूं? ओके। जब ये हो जाएगा तो फिर 10 बजे के बाद खेलो कूदो हंसो, जो भी करना है, म्यूजिक सुनो, भाई से बात करो, जो करना है करो यार, घूमो भागो, जो करना है करो, नहाओ धो, खाना खाओ, सब कुछ करो। 1 बजे फिर जब दोपहर में सब सो जाते हैं तो अकेला टाइम तुम्हें मिलता है। 1 बजे से लेकर के तुम्हें पूरा सॉल्ड एग्जाम्पल प्रैक्टिस सेट बगल में रख लेना और पूरा सॉल्ड एग्जाम्पल इसी चैप्टर का करना है। उसके बाद जब आपका यहाँ पे याद रखो कि पहले दिन भले पूरा ना ही हो पाएगा, लेकिन 2 दिन, 3 दिन, चौथे दिन से होना शुरू हो जाएगा। लेकिन याद रहे ये 6 से 10 पढ़ने का टाइम है, ये 1 से 4 पढ़ने का टाइम है, 7 से 11 पढ़ने का टाइम है। मम्मी बुला रही है, पापा बुला रहे हैं, काम के लिए बुला रहे हैं, भाई बुला रहा है, उधर जाना है, इधर जाना है, फोन में उसने कॉल किया, सब बंद। समझा मैं क्या बोल रहा हूं? सब कुछ बंद, दुनियादारी से मतलब नहीं है, ये बात ध्यान रखना। तो 1 पीएम से 4 पीएम तक आपको सॉल्ड पेपर करना है, देन 7 बजे से 11 बजे रात तक, उसके बाद नहीं पढ़ाई करनी है। अगर आप नाइट स्टडी करने वाले बंदे हो तो ठीक है, फिर ये सब आपके लिए नहीं, छोड़ के चले जाओ वीडियो, ठीक है। मैं कहता हूं कि सेहत बहुत जरूरी है, आपकी हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 7 पीएम से 11 बजे तक आप लोगों को यहाँ पे पढ़ना है, 11 बजे के बाद आपको सो जाना है, क्योंकि सुबह फिर से उठना भी है ना, तो 8 घंटे की मस्त नींद लेके भी आराम से हेल्थ इज वेल्थ, और हेल्थ के साथ साथ पढ़ाई भी हो जाएगी। इतना अच्छा टाइम टेबल दिया हूं। अब इसमें आपको एक्सरसाइज प्लस 21 से स्टडी करनी है। यही चैप्टर जिसकी आपने थियरी पहले कर ली थी, आप कहोगे सर हमारा 7 बजे से 11 बजे तक के बीच में 3 घंटे में हमारा एक्सरसाइज नहीं हो पाएगा। मैं कहता हूं तुम्हारा हो जाएगा, जरा दिमाग लगाओ। आधे से ज्यादा यहाँ पे तुमने पहले थियरी कर ली है, यही थियरी तुमको 21 में एक्सरसाइज में करनी है, तो यानी कि तुम्हारा 50% पहले ही हो गया है, यहाँ पे बस तुमको 50% करना है। अब आधा चैप्टर तुम्हारा 3 घंटे में नहीं हो पाएगा, जो तुम लोग 12वीं क्लास पढ़ना छोड़ दो।
ठीक है, ये बात तो मैं पहले कह देता हूँ, तीन घंटा इस बहुत इंपॉर्टेंट और डेडिकेशन के साथ पढ़ोगे। हाँ, अब ये जरूर होगा कि अगर आप बगल में व्हाट्सएप में मैसेज आ गया तो रिप्लाई देने लग जाओगे, फिर instagram में बात कर लोगे, फिर ग्रुप में चैटिंग चालू कर दोगे, फिर ये सब कर दोगे, टिकटॉक देख लोगे, तब तो फिर ऑब्वियसली नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर तीन घंटे शिद्दत से सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दोगे तो जरूर हो जाएगा, समझा। तो ये फर्स्ट डे एक चैप्टर कंप्लीट इस तरीके से पढ़ने पड़ता है, इतना घंटे देना पड़ता है, इतनी मेहनत करनी पड़ती है। याद रहे जब पूरा पढ़ के हो जाएगा तो 21 का इस्तेमाल करके उसके सारे क्वेश्चन कर लेने हैं। 21 में क्वेश्चन दिया रहता है मोस्ट इंपॉर्टेंट वाली, मैंने भी एमआईक्यू दे रखी है, उसको भी कर सकते हो, ठीक है, चलेगा। यह ये बात ध्यान रखना अच्छे से। Now then 19 Feb को chemistry चैप्टर नंबर 1 थियरी उठानी है। सेम तरीके से जैसे physics में तुमने थियरी पूरी रीड की थी, पढ़ी थी, पूरा का पूरा chemistry में भी तुमको पूरी थियरी याद करनी है। रीड मतलब याद करनी है, याद डेफिनेशन के साथ याद करना है। चाहे तो तुम ये काम डाइजेस्ट से कर लो, चाहे तो ये काम तुम टेक्स्ट बुक से रीडिंग कर लो। बात एक ही है, मैं प्रीफर करूंगा कि तुम डाइजेस्ट में से लर्निंग कर लो, सबसे बेटर। Then उसके बाद आपको सॉल्व एग्जाम्पल प्रैक्टिस सेट एक बजे दोपहर से चार बजे तक के बीच में तीन घंटों में करना है। आपके बगल में प्रैक्टिस सेट होना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब आप सॉल्व एग्जाम्पल कर रहे हो तो बगल में प्रैक्टिस सेट रखना कि जो भी आपने थियरी पढ़ी है उस थियरी के हिसाब से कौन कौन से क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस सेट में दिया हुआ है, क्योंकि वैसे ही क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आएंगे। जैसा प्रैक्टिस सेट में है पेपर वैसे ही पेपर आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा, गारंटेड आएगा। जब आपका ये सब कुछ हो जाएगा सॉल्व एग्जाम्पल, तो आपको मस्त बीच में घूमना है, कूदना है, खेलना है, जो करना है करो, और सात बजे से फिर से पढ़ना शुरू कर दो। और यहाँ पे आपको सिर्फ एक्सरसाइज 21 में से करना है। अब देखो, अब आपको भूलेगा भी, क्योंकि आपको पता है ना, मैंने कल ही भूलने बीमारी वाली वीडियो बताई थी, भूलता है, सबको भूलता है, इसलिए उसकी दवाई मैंने यहाँ पे दे रखी है। देखो यहाँ दवाई है, रिवीजन वापस से 20 फरवरी को पहले चैप्टर का रिवीजन करना है, revision of chapter number 1 physics. अब देखो जो भी चैप्टर आप यहाँ पे डालोगे उसका इसी टाइम पे आप रिवीजन करोगे। फिर आपको वही 1 से पीएम लर्निंग लर्निंग जो भी आपका रिवाइज है उसी को लर्न करते रहो पूरा दिन भर आराम से बैठ के। फिर आपको उठाना है मैथ्स 2, मतलब मैथ्स चैप्टर नंबर 1, इसके दो एक्सरसाइज करो, फिर इसके दो एक्सरसाइज इस टाइम पे करो, फिर पूरा रात में रिवीजन करके सो जाओ, ठीक है। तो इस तरीके से पढ़ के रिवीजन करके सो जाओ। फिर आपको revision of chapter number 1 chem का वापस से यहाँ पे रिवीजन करना है, वही लर्निंग लर्निंग जो भी आपने रिवीजन में किया था ना वही चीज यहाँ पे सेम टू सेम पढ़नी है। अब आपको अगर biology नहीं है तो आप दूसरा सब्जेक्ट उठा लो, कंप्यूटर Science होगा उसे उठा लो, बट अगर biology है तो यहाँ पे biology करो, उसकी थियरी पहले रीड करो। Then आपको उसके बाद 1 पीएम से 4 पीएम के बीच में डायग्राम और एक्सरसाइज पूरा याद करना है, और 7 पीएम से 11 पीएम तक डाइजेस्ट में से पूरी एक्सरसाइज लर्निंग करनी है। biology में सिर्फ एक्सरसाइज और diagram, exercise diagram, exercise diagram करोगे आराम से फुल मार्क्स निकाल लोगे। सारे चैप्टर देख लेना, कसम से कहता हूं यार, सारे क्वेश्चन का आंसर दे पाओगे एग्जाम में अगर डाइजेस्ट में से एक्सरसाइज और डायग्राम करके जाते हो तो।
तो ये हो गया। नाउ अब देखो यहाँ पे मैथ्स भी किया था ना, मैथ्स किधर गया भाई अपना, मैथ्स किधर गया, देखो आपको दिखाता हूँ यहाँ पे अच्छे से आपको सब समझेगा। देखो ये मैथ्स है, है ना मैथ्स। तो अब देखो ये जो मैथमेटिक्स है तो ये मैथमेटिक्स का भी रिवीजन करना है। देखो यहाँ पे revision of maths chapter number one, इसको पूरा दिन रिवाइज करते रहना है। अब जब रिवाइज हो जाएगा पूरा का पूरा, इसी के साथ आप सोचो कि क्या आपको मैथ्स, देखो कोई कोई चैप्टर ऐसा होता है जो बहुत आसान होता है, आपको पहले ही मतलब इतना टाइम की जरूरत ही नहीं पड़ेगी कोई कोई चैप्टर में। तो उस दिन देखो मैंने बीच में डाल रखा है कि वापस से physics का एक बार एक चैप्टर और कर लो। और 25 फरवरी को पूरा रिवीजन ऑफ biology, पूरा एक बार और revision, revision of biology, chapter physics, सब कुछ। मतलब देखो मैंने यार रिवीजन को ज्यादा टाइम दिया है, समझ रहे हो। ये पूरा पढ़वाने के बाद देखो रिवीजन, जहां पे देखो मैंने यहाँ पे ये गोले लगा रखे, सब रिवीजन का टाइम है। और फिर उसके बाद आपको 26 फरवरी को लैंग्वेज 1 6 से 10 बजे तक, फिर लैंग्वेज 2 1 बजे से 4 बजे तक 3 घंटा, फिर आपका रिवाइज करना है इन दोनों लैंग्वेज को। लैंग्वेज में आपको ग्रामर सेक्शन, रीडिंग, ये सब करनी जिससे कि आपका लैंग्वेज मजबूत बनता जाए। तो इस तरीके से आपको यहां पे समझना है कि आपको 8 दिनों में, आपने 8 दिनों में physics का एक चैप्टर, chemistry का एक चैप्टर, मैथ्स का एक चैप्टर और सारा लैंग्वेजेस का एक दो यूनिट्स आपने कर लिया है। कर लिया है मतलब ऐसा कि टिप ऑफ द टंग आपको अच्छे से याद हो चुका है, मतलब पढ़ के रिवाइज करके सारी चीजें आपकी यहाँ पे हो चुकी है। समझा मैं क्या कह रहा हूं? मतलब ये प्लान है। अब देखो आगे आपको मैंने यहाँ पे फिल नहीं किया है क्योंकि मैं अभी इतना फिल करूंगा तो मैं कैसे जानूंगा कि आपको कौन सा चैप्टर करना है, समझा अच्छे से। अब आपको एक काम करना है, अब जैसे कि 27 फरवरी को आपको यहाँ पे फिल करना है, तो जैसे मैंने यहाँ पे physics चैप्टर नंबर 1 डाला है तो यहाँ पे आपको physics ही भरना है बस, हाँ कोई और चैप्टर लेना है, समझा। यहाँ पे ऐसे फिल करो physics चैप्टर नंबर 1 थियरी, तो यहाँ पे physics चैप्टर नंबर मान लो 2 लेना है तो physics chapter number 2 theory, then उसका सॉल्व एग्जांपल प्रैक्टिस सेट यहाँ पे, देन उसके बाद एक्सरसाइज 21 यहाँ पे, देन उसके बाद आपको chemistry में जाना है, chemistry यहाँ पे, देन उसके बाद जैसे यहाँ पे रिवीजन ऑफ physics अगेन यहाँ पे रिवीजन। इस तरीके से आपको ऐसा 10 अप्रैल तक पूरा भरते जाना है। और बाजू में जो आपकी इंडेक्स खुला हुआ है सारे सब्जेक्ट का, उसमें से आपको जो चैप्टर हो गया है वो भी डालो, जो नहीं हुआ है उसको तो डालना ही है। इस तरीके से आपको पूरा का पूरा एक टेबल को फॉलो करके और आपको हर दिन कड़ी मेहनत के साथ, हार्ड वर्क के साथ आपको पूरा का पूरा ये अच्छे से आपको शिद्दत से फॉलो करना है। हर दिन आप इसको पूरा भर डालो। इसी तरीके से आपको यहाँ पे पूरा फिल कर डालना है और अच्छे से आपको यहाँ पे 10 अप्रैल तक का टाइम टेबल बना लेना है और उसे बिना किसी से कुछ कहे, चुपचाप, किसी को ये स्ट्रेटजी पता ना चले और आपको पूरा पढ़ डालना है। समझा अच्छे से? बस यार वीडियो को शेयर कर देना और कुछ नहीं करना। <laughs> समझा? अब चलते हैं 10th वालों के लिए। 12th वालों का काम खत्म हो चुका है, तुम जा सकते हो, ठीक है, समझा। अब आते हैं 10th वाले बंदों के लिए, बिकॉज ये भी तो नन्हे मुन्ने राही हैं, देश के सिपाही हैं। चलो इनके लिए भी करते हैं। अब इनके लिए धांसू स्ट्रेटजी बनाई है मैंने, जो मैंने खुद के लिए बनाई थी।
ठीक है, एकदम धांसू स्ट्रेटजी भाई टेंथ में। And I got 91 in tenth, मैं इसी के बारे में बता रहा हूँ। एंड आल्सो ट्वेल्थ के बच्चे बहुत सारे पूछते हैं, I got 84 in twelfth in PCMB. Okay चलो अब आगे बढ़ते हैं, टेंथ क्लास टाइम टेबल की बात करता हूँ। चलो अब ध्यान देना जरा अच्छे से, आपको सारी चीजें यहाँ पे समझाऊंगा, ठीक है। टेंथ क्लास के बंदों के लिए, ट्वेल्थ वाले निकल जाओ और टेंथ वाले अब यहाँ देखना शुरू करो। वैसे ट्वेल्थ वाले भी रुकोगे तो अच्छी बात है, thank you सुन लोगे मेरे मुंह से और क्या। <laughs> ओके लेट्स बिगिन। तुम्हारे लिए भी सेम टाइमिंग यार, क्या तुम कम हो क्या? तुम भी तो वैसी मेहनत करना पड़ेगी। तो अठारह फेब से तुम्हें शुरू करना है, तुम्हारे लिए एक्स्ट्रा टाइम है क्योंकि तुम्हारा पेपर ट्वेंटी नाइन अप्रैल से शुरू होगा। तुम्हारे लिए चौदह अप्रैल, यहाँ पे देखो बीस अप्रैल, तुम्हारे लिए बीस अप्रैल तक का पूरा पेज बनाया मैंने, बीस अप्रैल तक का, समझा। अब इतना सारा मुझे भरने में बहुत टाइम जाता ना यार, तो थोड़ा रहम करो ना, मैंने पूरा प्लानिंग तो आपको दे ही दी है कि क्या क्या करना है। अब देखो यहाँ पे ध्यान, जो मैं तुम्हारा जो टाइम टेबल है उसे फॉलो करना है करो, तो फिर ये वीडियो मत देखो। लेकिन जो मैं कहता हूं तो तुम 90 प्लस अचीव कर लोगे, 90 प्लस 60 दिन में पढ़ के 90 प्लस कसम से कहता हूं ला लोगे। अब देखो स्कूल है मत जाओ, सिर्फ प्रैक्टिकल में जाने का और कुछ नहीं जाने का। फ्रेंड लोग से, कॉलेज के टीचर से, स्कूल के टीचर से थोड़ा बात बात करते रहो, बच्चे लोगों को इतना कुछ नहीं, तुमको अठारह प्लस पक्का मिलेगा, बीस में से चाहे जो भी हो जाए, ठीक है। चलो अब यहाँ देखते हैं, एटीन फेब कल है आपका, शुरू करना है। छह सिक्स ए एम सुबह आपको पढ़ना शुरू करना है। उसके पहले नहाना धोना जो भी करना है सब पहले ही कर लो। छह बजे से पढ़ना शुरू कर लेना है भगवान का नाम लेके। भगवान कौन है? मम्मी पापा। समझा अच्छे से? ये बात आपको समझ के रखनी है। और तुम्हारी सोसाइटी। तो छह बजे से शुरू करना है पढ़ाई करना। तुमको सबसे पहला सब्जेक्ट Science वन उठाना है, जिसमें आपका होगा चैप्टर नंबर वन। सबसे पहले छह से लेकर दस बजे तक के बीच में आपको सारे के सारे सॉल्व एग्जाम्पल करने हैं। देखो टाइम ज्यादा है और काम कम दिया है मैंने, जानबूझ के ऐसा किया है मैंने। देखो टाइम छह से दस बजे तक का कितना ज्यादा टाइम है, तीन से चार घंटे होते हैं, सात है, आठ है, नौ है, दस है, चार घंटे होते हैं। और चार घंटे में सिर्फ सॉल्व एग्जाम्पल यार, कितना कम, ज्यादा टाइम काम कम दिया है, सॉल्व एग्जाम्पल इसमें बहुत कम है, ठीक है। फिर ये जब हो जाएगा ना, शिद्दत से हो जाना, ऐसा याद करना कि टिप ऑफ द टंग, कोई किधर से पूछ ले ना, पाट से आंसर, पाट से हेडशॉट होना चाहिए, ठीक है। ना वन पी एम से फोर पी एम के बीच बीच में खेलो कूदो, दोस्त से मिलो, किसी और से मिल लो। <laughs> फिर एक पी एम से चार पी एम के बीच में जो भी चैप्टर नंबर वन है, सेम एक्सरसाइज लर्निंग करनी है। समझा क्या करना है? एक्सरसाइज की लर्निंग। उसके बाद जो सात बजे से ग्यारह बजे तक का टाइम है, इसमें आपको ट्वेंटी वन और प्रैक्टिस सेट करनी है। स्कूल भी स्कूल का सब भूल जाओ, लिखने का काम होगा तो एक्सरसाइज के साथ कर लो, या बाकी का टाइम कर लो, या जो खेलने का टाइम है उसको यूटिलाइज कर लो, बाकी मेरा जो टाइम है उसे याद करने में फॉलो करो।
आपका राइटिंग वर्क, आपका प्रैक्टिकल बुक कंप्लीट करनी है, आपको जो भी करना है आप ये अलग टाइम में कर लो, समझा? लेकिन जो टाइम मैंने दिया उसको शिद्दत से फॉलो करना है, चाहे दिन हो जाए रात हो जाए, लेकिन इस टाइम को फॉलो करना है, 90 प्लस लाना है, इसके लिए फॉलो करना है। ये कड़ी मेहनत होती है बच्चों की, तब जाके कहीं 90-95% आती है। तो 7 पीएम से लेके 11 पीएम तक आपको 21 जो आपके पास है, और आपके पास जो मॉडल पेपर है, प्रैक्टिस सेट या उत्तम का होगा, नवनीत का होगा, डाइजेस्ट या फिर प्रैक्टिस पेपर या फिर टारगेट का, किसी का भी होगा, खरीद के उसमें से आपको लर्निंग करनी है वही सेम चैप्टर। समझ गया क्या कह रहा हूं? समझा मैंने क्या बोला? जो चैप्टर पढ़ रहे थे वही चैप्टर पूरा 21 में से भी सारे क्वेश्चन कर डालो, fill in the blank, solve example, सब कुछ, और प्रैक्टिस सेट से भी कर लो। 7 से 11 के बीच में, 1 से 4 के बीच में एक्सरसाइज करनी है, और 6 से 10 के बीच में सॉल्व एग्जांपल। कसम से कहता हूं कोई 95 लाने से रोक नहीं सकता, क्योंकि तुमने सॉल्व एग्जांपल कर लिया, एक्सरसाइज कर लिया, 21 पढ़ लिया, प्रैक्टिस सेट पढ़ लिया, अरे और क्या चाहिए? माउंटेन पढ़ोगे। इतना तो जो टीचर पेपर सेट करेगा उसका बेटा भी पढ़ के नहीं जाएगा। समझा क्या क्या कह रहा हूं? ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अब Science पढ़ने के बाद तो कुछ मजेदार चाहिए, हिस्ट्री ले लो, क्योंकि Science के बाद हिस्ट्री ले लो अच्छा रहेगा। तो हिस्ट्री उठा लिया। अब हिस्ट्री में चैप्टर नंबर 1 एक्सरसाइज लर्निंग करो भाई पहले, और 4 घंटे में यार हिस्ट्री चिंदी चीज, हिस्टोरियोग्राफी पहला चैप्टर है और चिंदी है एकदम, पहला चैप्टर 4 घंटे यहाँ पे दिया हुआ है, 4 घंटे में तो यार कोई भी कर लेगा। तो पूरा चाहे तो रट डालो यार, हिस्ट्री में क्या है, पढ़ डालो पूरा, खत्म कहानी, as it is digest Navneet या फिर टारगेट में से उत्तम में से किसी से भी पढ़ डालो। फिर 1 से 4 के बीच में जो भी हिस्ट्री है उसी का 21 से भी कर लो, प्रैक्टिस सेट से भी कर लो। और then ये 7 से, अब तो पूरा पढ़ के हो गया ना, हिस्ट्री में है ही क्या और चीज, पहला चैप्टर पढ़ के हो गया। देखो कितनी खुशी होगी जब तुम्हारा 2 दिन के अंदर अंदर Science का पहला चैप्टर और हिस्ट्री का पहला चैप्टर तुम्हारा हो जाएगा। जरा बिलीव करो, तुमने जिंदगी में इतना जल्दी काम नहीं किया था और आज तुम मेहनत करके इतना कर डालोगे। सोचो, you will not believe, this is the hard work यार। मेहनत से ही सब कुछ पाया जाता है दुनिया में। देन उसके बाद 7 पीएम से 11 पीएम के बीच में आपका टाइम खाली नहीं जाना चाहिए। इस वक्त जो भी हमने ये चैप्टर पढ़ा है, इस वक्त आपको यहाँ पे रिवीजन करना है। याद रहे, हर हिस्ट्री और हर ज्योग्राफी के दिन लास्ट वाला जो टाइम होगा उसमें आपको पहले का चीज रिवीजन करनी रहेगी, समझा? जैसे कि मान लो हिस्ट्री है तो उसके पहले वाला दिन जो Science था तो उसको यहाँ रिवाइज में रखो रात में। जैसे कि ज्योग्राफी है तो उसको हिस्ट्री था इसके पहले तो उसको यहाँ पे रिवाइज रखो लास्ट में 7 से 11 पे, क्योंकि हिस्ट्री ज्योग्राफी जल्दी हो जाता है। तो ज्योग्राफी का भी चैप्टर नंबर 1 25 को उठाना है और 6 बजे से 10 बजे तक पढ़ना है। देन 1 से पीएम से प्रैक्टिस सेट करनी है और यहाँ से रिवीजन मारना है। उसके बाद अब देखो Science 1 हो गया, Science 2 भी उठा लो भाई। तो Science 2 में न्यूमेरिकल नहीं है, सॉल्ड एग्जाम्पल नहीं है, तो रीडिंग सबसे पहली इंपॉर्टेंट है एंड देन उसका एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है। चाहे तो आप रीडिंग एक्सरसाइज साइमल्टेनियसली भी कर सकते हो। रीडिंग और एक्सरसाइज याद करने के लिए आपको डाइजेस्ट इस्तेमाल करना है, 21 और लर्निंग करनी है इसकी। और लास्ट में 7 से 11 बजे के बीच में पूरा जो भी पढ़ा था उसे रिवाइज भी करना है इसी चीज का same to same, and practice diagram. Biology में डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है और लर्निंग करनी है।
जब आपका ये हो जाएगा तो आपको 22 फरवरी को अलजेब्रा चैप्टर नंबर वन पूरा, मतलब सुबह से लेके शाम तक अलजेब्रा का चैप्टर नंबर वन ही पूरा का पूरा पढ़ना है। समझा अच्छे से क्या कह रहा हूं? Algebra chapter number one complete twenty Feb को, ट्वेंटी टू फेब को, ट्वेंटी थ्री फेब को geometry chapter number one complete. Then उसके बाद ट्वेंटी फोर फेब को आप लोग छह से दस बजे के बीच में यहाँ पे हिंदी ग्रामर और उसकी जो राइटिंग स्किल पढ़ोगे, देन एक्स के बीच में इंग्लिश पढ़ोगे, देन सेवन पी एम के बीच में मराठी पढ़ोगे। मतलब एक दिन में तीन तीन चीजें कर लोगे। लेकिन ये टाइम ध्यान रखना, इसी टाइम पे करना है। अब आपका ये एक बार पढ़ के हो गया। अब आपने देखो मैंने क्या किया है, आपका रिवाइज भी करवा दिया है। ये मत भूलो कि मैंने आपका रिवाइज नहीं कराया, टेंथ के लिए सॉलिड टाइम टेबल बनाया है आपका। देखो रिवाइज भी करवा दिया है, हिस्ट्री ज्योग्राफी के साथ Science और Science टू का रिवाइज मरवा दिया मैंने। अलजेब्रा ज्योमेट्री तो आप पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ बस। अलजेब्रा ज्योमेट्री में छह सात चैप्टर तो भाई है यार, ये आगे आप जाओगे ना जब यहाँ पे थ्री मार्च और समथिंग आगे यहाँ तक पहुंचेंगे ना आप लोग, तभी तक आपका अलजेब्रा खत्म हो जाएगा, अलजेब्रा ज्योमेट्री आपका खत्म हो जाएगा। अब देखो आपको क्या करना है, ट्वेंटी फाइव फेब को आपको खुद से टाइम टेबल भरना है। अब तो Science वन में वापस यहाँ पे आ जाओ, लेकिन कोई दूसरा चैप्टर उठाओ, सेकंड चैप्टर उठाओ यहाँ पे सेम चीज, फिर यहाँ पे हिस्ट्री का सेकंड चैप्टर उठाओ, फिर यहाँ पे ज्योग्राफी का सेकंड चैप्टर उठाओ, और यहाँ पे वही प्रैक्टिस सेट करना इसके ऊपर वाला, फिर उसके बाद यहाँ पे ये वाला, फिर यहाँ पे अलजेब्रा, फिर यहाँ पे अगेन ज्योमेट्री, देन इसके बाद ये फिर से। समझा क्या कह रहा हूं मैं? इस तरीके से आपको पूरा टाइम टेबल इसी फॉर्मेट में, जैसा पहले दिन Science है तो अब यहाँ Science डालो, अब यहाँ हिस्ट्री तो यहाँ हिस्ट्री डालो, यहाँ ज्योग्राफी तो अब यहाँ ज्योग्राफी डालो ट्वेंटी सेवन फेब को, फिर Science टू यहाँ ट्वेंटी वन को तो यहाँ ट्वेंटी एट को डालो, और सारे चैप्टर ऐसा करते करते काउंट कर लो, काउंट कर लो, सारे चैप्टर हो जाते हैं, काउंट कर लो सारे chapter, you will get 95 plus even. और रिवीजन भी करके होता है माय डियर, 21 भी करके होता है माय डियर, प्रैक्टिस सेट भी करके होता है माय डियर, सब कुछ करके होता है। बस फॉलो करना है, मेहनत तुम्हें करनी है, मेहनत नहीं करोगे तो बर्बाद हो जाओगे। समझा अच्छे से क्या कह रहा हूं मैं? गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? इस बात को तुम्हें ध्यान देना है, ठीक है। सो माय डियर, बहुत मेहनत लगी इस वीडियो को बनाने में, बहुत मेहनत, कसम से कहता हूँ। So thank you, thank you so much for watching this video my dear. और अगर आप लोग चाहो तो मुझे instagram में भी फॉलो कर सकते हो, मैं आपको यहाँ पे आईडी आपको दिखाई दिया था मैंने इसके पहले, ठीक है। तो अगर आप लोग को मुझे फॉलो करना है तो कर लो, और सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ बता दी है, मेरे से कॉन्टैक्ट कर लो, देख लो यहाँ पे अच्छे से सारी चीज़ें, ठीक है। आप लोग को यहाँ पे पता चल जाएगा, ईच एंड एवरीथिंग मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। सिक्सटी डे का पूरा प्लान था, जो बंदा इसे फॉलो करेगा वो आगे बढ़ेगा। और याद रहे, याद है तो आबाद है, भूल गए तो बर्बाद है।